मेरट के दोराला में शनिवार सुबहु समय बड़ा हाथ सा टल गया जब सहारनपुर से दिली जा रही पैसेंजर ट्रेन में आग लग गई और वक्त रहते लोग ट्रेन से उतर गए ट्रेन से उठती लपटों ने लोगों को दहशत मे ला दिया पैसेंजर ट्रेन के दो कोच और इनजन में आग लगने के बाद बागी कोच को काट कर अलग किया गया इस दोरान यात्रियों ने पूरी ट्रेन को आग की चपेट में आने से बचाने के लिए इसे धगा दे कर इसके बाद जैसे ही दौराला स्टेशन पर ट्रेन को रोका गया था यात्री सही सलामत ट्रेन से उत्रे इसी दौरान यात्रियों ने अपनी सुझ गुच का परिचे दिया और रेलवे के कर्मचारियों के साथ आग लगे कोच्चों से ट्रेन के अनडिब्बे को धक्का मार कर आगे कर ठीकाने पर पहुँचाया इस तरहे से ट्रेन के अनडिब्बे आखी चपेख में आने से बचे रेलवे के आधिकारिक सुझों का कहना है सम्हबर आग शाच्च सरकित की वजह से लगी लेकिन ट्रेन के दौराला स्टेशन पर खड़े होने की वजह से आग पर तु सुबह साथ बच कर दस मिनिट पर पहुँचनी थी और आमतार पर दैने की आधरी स्टेशन पर मौदूद थे। स्टेशन पर पहुँचते ही अचानक ट्रेन के दो जिब्बों में धुआन करता हुआ दिखाई दिया।